Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल जीवन जीने की कला में। कैसे हैं आप सभी? आइए आज के एपिसोड को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कैसा रहेगा तुला राशि वालों का हाल, वो भी जुलाई के महीने में। जी हाँ, जुलाई 2019 में कैसा रहने वाला है आपका समय, क्या-क्या दिक्कतें आ सकती हैं और उनको दूर करने के लिए कौन से उपाय होंगे, ये पूर्णतः जानेंगे इस एपिसोड के माध्यम से। आइए जानते हैं सबसे पहले एक से दस जुलाई तक का समय आपका कैसा रहेगा। शनि केतु का तृतीय गोचर और मंगल की दृष्टि के साथ चंद्रमा अष्टम रहेंगे। चिंताएं अधिक रहेगी और कार्य में बाधा और आय संतुष्टिपूर्ण नहीं रहेगा। इस वजह से तीन तारीख से कुछ लाभ में वृद्धि होगी, फिर भी मन अशांत बना रहेगा। पारिवारिक कलह भी हो सकता है। वाहन इत्यादि के प्रयोग में सावधानी रखें। त्वचा की समस्या भी आपको हो सकती है। ग्यारह से बीस तारीख का समय आ जाएगा। इसके बाद तो स्थिति पूर्ववत ही बनी रहेगी। मंगल की चतुर्थ दृष्टि जरूर प्राप्त होगी, पर उससे कोई विशेष लाभ होने की संभावना नहीं है। हालांकि धन की आवक अच्छी रहेगी। सत्रह और अठारह को व्यय की अधिकता होगी और विरोधी सक्रिय रह सकते हैं। उन्नीस और बीस जुलाई को पुनः आराम मिलेगा। इसके बाद समय आएगा इक्कीस से इकतीस जुलाई का, तो मंगल की दृष्टि पहले जैसी ही रहेगी। अन्य ग्रहों में कोई बदलाव नहीं होगा। चंद्रमा का गोचर और बुध कुछ राहत देने वाले हो जाएंगे, इसलिए आपको कार्यों में मामूली गति प्राप्त होगी और सहयोग मिलने लगेगा। विरोधी पस्त होंगे और परिवार भी सहयोग प्रदान करने लगेगा। मन में शांति महसूस करेंगे। महीने के अंत में आय की स्थिति अच्छी रहने की संभावना है। नौकरी वाले लोगों की बात करें तो जॉब में शुरुआत कुछ परेशानियों के साथ होगी। आपकी आय संतोषप्रद नहीं रहेगी, मन विचलित रहेगा। महीने के अंत में आपको सफलता मिलेगी, काम पूरे हो सकते हैं। व्यापार की बात करें तो व्यापार में परिस्थितियां थोड़ी कमजोर हो सकती हैं। लोग आश्वासन देकर के पूरा नहीं करेंगे। कोई समस्या व्यापार को प्रभावित कर सकती है। महीने के अंतिम दिनों में विरोधी परास्त हो जाएंगे। परिवार की बात करें तो परिवार के लिए समय ठीक-ठाक रहेगा। कोई अच्छी खबर मिल सकती है। संतान से संबंध सामान्य रहेंगे। कोई परेशानी या चिंता का कारण बन सकती हैं और माता का स्वास्थ्य खराब रह सकता है, यही एक चिंता का कारण हो सकता है। सेहत की बात करें तो सेहत के लिए समय ठीक रहेगा। मानसिक तनाव रहेंगे, लेकिन कोई शारीरिक व्याधि परेशानी आपको नहीं रहेगी। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो जीवन साथी से अनुकूलता प्राप्त रहेगी। ससुराल पक्ष से कोई अच्छी सूचना मिल सकती है। किसी बात पर आप में सामान्य बहस हो सकती है, इसलिए मधुरता को बरकरार रखिए तो ही आपकी भलाई है इस महीने। इसके अलावा संपत्ति की बात करें तो संपत्ति में स्थितियां सामान्य रहेंगी। कानूनी अड़चनें कम हो सकती हैं। कोई फैसला आपको राहत दे सकता है। शासकीय सहायता भी मिल सकती है आपको। उपाय की बात करें तो लक्ष्मी सूक्त का पाठ करें और गुरुवार को केले के वृक्ष की पूजा करें या फिर पीपल की परिक्रमा करें। इनमें से कोई एक उपाय भी कर सकते हैं, तीनों उपाय भी कर सकते हैं।
आपको महीने से जो होने वाले अनिष्ट हैं यानी कि बुरे प्रभाव हैं उनको दूर करने में मदद मिल जाएगी, वो दूर हो जाएंगे और आपको राहत मिल जाएगी। तो ये आज का एपिसोड रहा आप सभी के लिए, जो कि तुला राशि वालों के लिए रहा। आप सभी वीडियो को एंड तक देखें, इस बात की बेहद खुशी है हमें। दिल से धन्यवाद आप सभी का। वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करते हैं देख करके आप सभी, इसलिए आप सभी का दिल से आभार। अब मिलेंगे आप सभी से एक नए एपिसोड में। जाते जाते आप सभी जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि ऐसी अन्य नई जानकारी जब भी हम लेकर के आए नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। मिलते हैं नए एपिसोड में नई तरह की जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार मित्रों।